नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। भागलपुर के नवगछिया पुलिस को लगातार दूसरी बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल 25 जनवरी की संध्या में गुप्त सूचना के आधार पर नवगछिया एसपी सुशांत कुमार सरोज व एसडीओपी दिलीप कुमार के नेतृत्व में एसटीएफ के साथ एक विशेष टीम का गठन किया गया।
गठित टीम द्वारा नवगछिया जीरो माइल के पास छापेमारी की गई। छापेमारी के क्रम में पुलिस ने अंतरजिला हथियार तस्कर गिरोह के दो सदस्य को 20 पीस अर्धनिर्मित पिस्टल, 20 पीस बैरल, 4 पीस 315 बोर का जिंदा गोली तथा बीस हजार नगद के साथ गिरफ्तार किया गया है। मामले का उद्भेदन करते हुए नवगछिया एसपी सुशांत कुमार सरोज ने बताया कि हथियार तस्कर दो युवकों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें बेगूसराय के समी आलम के पुत्र सोनू आलम व मुंगेर जिले के कटरिया निवासी अनिल चौधरी के पुत्र अरविंद कुमार शामिल है।
नौगछिया नौगछिया से ये कई चेन में चलता है। पुलिस की गिरफ्त से बचने के लिए लोग कई चेन में चलता है। कई बार ऐसा होता है कि एक चेन को दूसरे बारे में नहीं पता होता है, अगला बार पता नहीं रहता है, बस निकटतम पता रहता है कि इसने हमको दिया, ये कौन है उसे पता नहीं है, किसको देना वो पता नहीं है। इतना ही लोग गुप्त तरीके से काम करता है। तो फिर नौगछिया से भी कहीं और जाता है, तो वो गिरफ्त में नहीं आया।
एसपी ने बताया कि बरामद अग्नियास्त्र के संबंध में पूछताछ करने पर तस्करों द्वारा बताया गया कि पहले भी कई खेप में दर्जनों पिस्टल एवं सैकड़ों गोलियां बेगूसराय समेत अन्य जिलों व पड़ोसी राज्य को आपूर्ति की गई है। बीसीएन न्यूज के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट।
भागलपुर तिलक मांझी थाना क्षेत्र के सच्चिदानगर कॉलोनी सेना के एक्स सर्विसमैन अस्पताल पॉलीक्लिनिक में क्लिनिक के इंचार्ज सेना से सेवानिवृत्त कर्नल एमपी सिंह द्वारा कार्यरत एक महिला परिचारिका के साथ छेड़छाड़ का मामला प्रकाश में आया है। एससीएच में कार्यरत महिला संगीता संगम ने सेना में सेवानिवृत्त कर्नल एमपी सिंह पर लगातार छह महीने से छेड़छाड़ करने का गंभीर आरोप लगाया है।
भागलपुर तिलक मांझी थाना क्षेत्र के सच्चिदानंदर कॉलोनी सेना के एक्स सर्विसमैन अस्पताल पॉलीक्लिनिक में क्लिनिक के इंचार्ज सेना से सेवानिवृत्त कर्नल एमपी सिंह द्वारा कार्यरत एक महिला परिचारिका के साथ छेड़छाड़ का मामला प्रकाश में आया है। एससीएच में कार्यरत महिला संगीता संगम ने सेना के सेवानिवृत्त कर्नल एमपी सिंह पर लगातार छह महीने से छेड़छाड़ करने का गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि सेवानिवृत्त कर्नल द्वारा लगातार छह महीने से मेरे साथ छेड़छाड़ और दुर्व्यवहार का बर्ताव कर रहा है। वहीं उक्त महिला ने सेवानिवृत्त कर्नल पर गलत बर्ताव करते हुए गलत संपर्क बनाने का भी प्रयास करने के कई गंभीर आरोप लगाए हैं। वहीं छेड़छाड़ का मामला बिहार राज्य पूर्व सैनिक संघ के सामने आने पर संघ द्वारा पॉलीक्लिनिक के सामने सेवानिवृत्त कर्नल एमपी सिंह के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही कई गंभीर आरोप लगाते हुए ईएसएच पॉलीक्लिनिक के इंचार्ज सेवानिवृत्त कर्नल एमपी सिंह के ऊपर कार्रवाई कर हटाने की मांग की गई।
तो ये चीज़ जो यहाँ पे संज्ञान में आया है और यही देखने के लिए आज हम लोग यहाँ पर कार्यक्रम रखे थे ई सी एच एस में कि वो आई से मिला जाए, लेकिन वो ऑन लीव हो गए या तो उसको किसी ने इन्फॉर्मेशन किया कि वो आदमी आ रहा है, आपसे बातचीत होगा, तो वो तो यहाँ तक आने के लिए सक्षम नहीं, बोला कि मंडे को आप मिलिए।
मेरे नॉलेज में जो इन्होंने बताया है लेडी अटेंडेंट ने, वो ये कि हमारे सर का बिहेवियर उसके साथ ठीक नहीं है और थोड़ा सा पर्सनली उनके साथ थोड़ा दुर्व्यवहार किया जा रहा है, यही बात की शिकायत की है। उन्होंने मेरे से तो कई बार थोड़ा ही इस बात के लिए कंप्लेन किया है।
बीसीएन न्यूज़ के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट।
कटिहार में घर है मगर जाने को रास्ता नहीं है। यह सुनकर आप भी हैरान हो गए होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, मगर सच तो सच है, सच को ठुकराया नहीं जा सकता।
मामला नगर थाना क्षेत्र के डहेरिया नया टोला में रह रहे कृष्णा चौधरी की है। कृष्णा चौधरी ने बताया कि मेरे घर का रास्ता नहीं होने के कारण कुछ समाज के लोगों और जमीन मालिक के द्वारा घर से रास्ता कागजी तौर पर बनाया गया, जिसमें वह अपने घर आवागमन कर सके, लेकिन कुछ सालों बाद उस रास्ते को बंद कर दिया गया, जिसे मना करने पर मारपीट करने पर तुल गए, जिससे आवागमन में परेशानियां हो गई। अपनी परेशानियों को लेकर दफ्तरों के कई चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन अब तक रास्ते का निपटारा नहीं हो पाया है। अपने ऊपर हुए अन्याय पर कटिहार जिला प्रशासन से न्याय की मांग की।
भागलपुर जगदीशपुर पुलिस ने भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर वाहन चेकिंग के दौरान एक महिंद्रा बोलेरो पिकअप वैन से भारी मात्रा में विदेशी शराबत बरामद किया। साथ ही वैन के चालक को गिरफ्तार कर लिया।
साथ ही वैन के चालक को गिरफ्तार कर लिया। बता दें कि जगदीशपुर पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि इस मार्ग से विदेशी शराब की खेप गुजरने वाली है। इसको लेकर जगदीशपुर पुलिस ने इस मार्ग पर वाहन चेकिंग अभियान चला रखा था। चेकिंग के दौरान एक पिकअप वैन तेजी से निकल गया, जिसका पीछा करते हुए जगदीशपुर पुलिस ने बैजानी स्थित पेट्रोल पंप के निकट पिकअप वैन को रोककर तलाशी ली गई तो खाद के बोरों के नीचे छुपा कर रखा हुआ विभिन्न ब्रांड की 75 कार्टून विदेशी शराब, जिसमें 1304 बोतल तथा 3 कार्टून बियर, जिसमें 72 बोतल बरामद किया गया। साथ ही पिकअप के चालक कटिहार जिला के बरारी थाना अंतर्गत कुड़िया गांव निवासी शंकर यादव को भी गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार चालक ने बताया कि यह शराब की खेप झारखंड से आ रहा था और कटिहार ले जा रहा था। चालक ने बताया कि मुझे बौसी में मेरे मालिक के दोस्त अमित कुमार ने गाड़ी दिया और बोला कि तुम्हारे मालिक ने तुम्हें गाड़ी लेकर जाने के लिए कहा है। मेरा मालिक कटिहार जिले के बरारी थाना अंतर्गत सिरसिया निवासी नवीन झा है। चालक ने बताया कि नवीन झा का है स्कॉर्पियो चलाता हूँ, मुझे मालूम नहीं था कि वैन में शराब है। थाना अध्यक्ष ब्रजेश कुमार ने बताया कि चालक और गाड़ी पर प्राथमिकी दर्ज कर लिया गया और मामले की छानबीन जारी है। बीसीएन न्यूज के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट।
स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत भागलपुर के सेडिस कंपाउंड मैदान में चल रहे कार्यों का निरीक्षण करने महापौर सीमा शाह, परामर्शदात्री समिति के सदस्य और पूर्व उप महापौर डॉक्टर प्रीति शेखर अधिकारियों के साथ सेडिस कंपाउंड मैदान पहुँची और कार्यों का जायजा लिया।
इस दौरान महापौर और परामर्शदात्री समिति के सदस्यों ने स्मार्ट सिटी परियोजना के अधिकारियों से संपूर्ण मैदान में चल रहे कार्यों में तेजी लाने और गुणवत्तापूर्ण कार्य किए जाने का दिशा निर्देश भी दिया। महापौर ने कहा कि जल्द ही सैंडिस कंपाउंड मैदान में चल रहे कार्यों को पूरा कर लिया जाएगा। वहीं पूर्व उप महापौर डॉक्टर प्रीति शेखर ने कहा कि सेडिस कंपाउंड मैदान में स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत तेरह कार्य प्रगति पर है और लगातार इन कार्यों में अनियमितता की शिकायत मिलने के बाद परामर्शदात्री समिति की बैठक में यह फैसला लिया गया कि समय-समय पर सेडिस कंपाउंड मैदान में चल रहे कार्यों की मॉनिटरिंग की जाएगी। उसी के तहत आज वे सभी अधिकारियों के साथ कार्य का जायजा लेने पहुँचे। जल्द ही स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत चल रहा कार्य धरातल पर दिखेगा।
स्मार्ट सिटी का आज निरीक्षण है ताकि शहर को बहुत उम्मीद है कि स्मार्ट सिटी तो चिन्हित हुआ है, काम अभी नहीं हो रहा है। तो आज सैंडिस कमांड आए हम हैं, पूर्व डिप्टी मेयर है यहाँ और मेरे कैबिनेट स्मार्ट सिटी का जो कैबिनेट सब है सारे यहाँ हैं। तो हम लोग आप चाहते हैं कि काम अब शहर में दिखे, काम पूर्ण हो और सही ढंग से हो, समय पे हो, यही काम होना चाहिए।
स्मार्ट सिटी को लेकर जो शहर में कई बार बहुत सारी निगेटिव बातें आई, लेकिन एक बात तो कटु सत्य है कि इसमें सरकार पैसे दे रही है और इस प्रोजेक्ट पे भागलपुर शहर में काम भी चल रहा है। तो वह काम लोगों को दिखे, जो कार्य चलाए जा रहे हैं लोगों की नज़रों में आए, इस उद्देश्य से परामर्शदात्री समिति की बैठक में तय हुआ था कि अभी जितने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं, अभी तेरह प्रोजेक्ट्स पर यहाँ पर अभी स्मार्ट सिटी के द्वारा काम चलाया जा रहा है। तो हम लोगों ने यह तय किया था कि हम लोग उन तेरह तेरह ही जगह पर जाकर हम लोग विजिट करें कि क्या काम हो रहा है, उसकी क्या गुणवत्ता है और किस प्रकार से हम लोग जनता को जल्द से जल्द इस काम को कैसे स्मार्ट सिटी समर्पित कर दें।
बीसीएन न्यूज़ के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट।
बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए बीसीएन न्यूज। नमस्कार।